जियांग नींद से उठता है और पूछता है कि तुम अभी तक क्यों नहीं सोए, क्या मैं सो गया था? जैन बाई पूछता है कि जिन औरतों का चित्र तुमने बनाया था क्या वह तुम्हारी एक लवर थी? जियांग बोलता है कौन सी औरत? अच्छा वह वह जो चित्र मैंने बनाए थे वह तो लोगों के कपड़ों के कॉस्ट्यूम के चित्र हैं। जैन बाई तुमने काफी सुंदर तरीके से वह चित्र बनाए थे। जियांग सोचता है मनी माँ की क्या यह ज्वेलर्स है? इससे जैन बाई बोलता है कि तुम जितना हो सके दूसरी औरतों के संपर्क में मत रहो, इससे रेपुटेशन खराब होगा। दूसरी तरफ दो लोग अपने माता के बारे में बात कर रहे होते हैं कि अभी तक मास्टर अपनी पत्नी के कमरे से बाहर नहीं आए हैं। जैन बाई बताता है कि अभी भी उसके शरीर से पूरा पॉइजन नहीं गया है और पूछता है क्या तुम्हें मेरी चिंता है? जियांग कहता है कि हाँ, आप ऐसा सोच सकते हो। जैन बाई बताता है कि उसे एक लाल रंग के फ्लावर की जरूरत है जिसे ढूंढना बहुत ही मुश्किल है। जब यह फ्लावर मिलेगा तभी उसकी दवाई पूरी बन सकेगी। दूसरे दिन की सुबह सर्वेंट आती है और बोलती है मास्टर में वापस आ गई और बताती है कि जियांग मास्टर जी परसों को आप ढूंढ रहे थे वह पर्सन मिल गया है। जियांग बोलता है कि तुमने एक अच्छा काम किया, वेरी गुड। ल्यूअन काफी उदास लग रही होती है, बताती है कि वह मेंशन के बाहर सिस्टर से मिली थी। जियांग बोलता है कि अब जब तुम मुझे फॉलो कर रही हो तो तुम्हें किसी और चीज की चिंता करने की जरूरत नहीं है। तभी एक लड़का आता है और बोलता है कि मास्टर मैंने पूरी शॉप को रिपेयर कर दिया है, आइटम्स भी स्टॉक में भर के रख दिए हैं और दो नए एम्प्लॉइज को भी मैं भर्ती किया है। लटकाए हुए सारे कपड़े काफी खूबसूरत दिखाई दे रहे होते हैं। तभी मास्टर कहते हैं कि कल हम अपनी दुकान का उद्घाटन करेंगे। दूसरे दिन उनकी नई दुकान का उद्घाटन हो जाता है और उसके ऊपर एक सेल भी लगी होती है। एक फैब्रिक बाय करने पर एक फैब्रिक फ्री मिलेगा। सभी लोग इस फैब्रिक को देखकर बड़े ही खुश होते हैं और सभी को यह सारे फैब्रिक खरीदने होते हैं। उनकी दुकान में ग्राहकों की लाइन लग जाती है। तभी दूसरी तरह जी मेंशन की बेटी भी इस दुकान को देखते हैं और अपनी सर्वेंट को बोलता है कि यदि फैब्रिक बहुत अच्छा है तो तुम भी कुछ खरीद सकती हो। दूसरी तरफ जियांग की सर्वेंट भागते हुए आती है और बताती है कि हमारी शॉप की खरीदी आज बहुत अच्छी हुई है। जियांग बोलता है कि तुम सबको बता दो कि कल से हमारी दुकान में जो फैब्रिक है वह डिफरेंट साइज और डिफरेंट मटेरियल में भी लोगों को मिलेगा। जयन ब्रदर युअन वह एक गिफ्ट देता है जो बॉक्स पैसों से भरा होता है और बोलता है कि यह हमारे दिल का पहला प्रॉफिट है, इसलिए मैं आपको यह देने आया था। युअन बोलता है कि यह मैं नहीं ले सकता। जियांग फिर भी यह पैसों से भरा हुआ बॉक्स छोड़कर चला जाता है।
जियांग को एक पेंटर मिलता है जिसकी ड्राइंग बहुत अच्छी होती है। वह उसे पेंटर को अपने काम पर रख लेता है और बोलता है कि अब से हम जो पेंटिंग बनाएंगे वह सिर्फ नोबल लोगों के लिए बनाएंगे। तभी मेड आती है और बोलती है, मास्टर आपको जाकर थोड़ा रेस्ट लेना चाहिए। जियांग बोलता है कि यदि तुम थक गई हो तो तुम जाकर पहले सो जाओ, मेरा जब काम खत्म हो जाएगा तो मैं खुद ही जाकर सो जाऊंगा। दूसरी तरफ एक्सयूवी जान भाई को बताता है कि उसने सीक्रेटली एक आर्डर को खरीदा है और यह सारे आइटम जो है वह वाकई में मैजेस्टी के द्वारा जी मेशन के लोगों को दिए गए थे, तो अब हमें क्या करना चाहिए। जान भाई बोलता है, यह सारे आइटम्स को कलेक्ट करके अच्छे से रख दो। जियांग अपनी मेड एक्स आओ को बुलाता है और बोलता है कि मेरे लिए थोड़ा पानी लेकर आओ, लेकिन सर्वेंट की आने की जगह कोई पागल आदमी आ जाता है और बोलता है कि मास्टर मैं आ गया हूँ, क्या आप हम शुरू करें। जियांग पूछता है कि तुम कौन हो और तुम यहाँ कैसे आए, और यह जो आदमी आया हुआ आता है उसे वह धक्का देने लगता है और बोलता है कि यहाँ से तुम जाओ। तभी जियान बाई आ जाता है और उसे पागल आदमी को थप्पड़ मार के गिरा देता है और वह पागल आदमी पूछता है कि तुम हो कौन हो। जियान बाई सोचता है कि मेरी पत्नी सारी रात घर नहीं आई तो क्या वह अपने लवर से मिलने के लिए यहाँ रुकी हुई थी। वह पागल आदमी शॉक्ड हो जाता है और बोलता है कि यह आदमी क्या आपकी वाइफ है, और इसी के बाद वह बोलने लगता है कि आपकी वाइफ न मुझे यहाँ बुलाया था और मेरे पास इसका प्रूफ भी है। जियांग बोलता है कि मैं इसे यहाँ नहीं बुलाया था, ना ही मैं इसे जानता हूँ। जैन बाई ऑर्डर देता है कि इस पागल आदमी के हाथ पैरों को काट दिया जाए और इसे कहीं फेंक दिया जाए। जैन बाई अपनी मेल वाइफ के साथ कुछ डिस्कस करना चाहता होता है। जियांग बोलता है कि क्या तुम मुझे मारना चाहते हो। जैन बाई बोलता है कि मैं तुम्हें नहीं मारूंगा, लेकिन मैं तुम पर अपने मन की एक सीन लगा दूंगा और वह गर्म चाकू से उसे पर एक तरह का निशान बना देता है। जैन बाई क्या तुम पागल हो, यह किस तरह का सलूक कर रहे हो। झान बाई बोलता है कि मुझे तुम्हें लेसन सिखाना पड़ेगा और वो जान के साथ जबरदस्ती करने लगता है। दूसरी तरफ एम्परोर रुई टिन रान यो फु चिल्ला रहा होता है कि जान बाई बहुत चतुर है, इतने समय से जान बाई को माराने की कोशिश कर रहा हूँ फिर भी नहीं मर रहा, पॉसिन भी दिया पर कुछ हुआ नहीं। दूसरी तरफ जान बाई अपनी गोद में जान को लेके आता है और बोलता है डॉक्टर को बुलाओ। डॉक्टर आता है और चेक करता है और बोलता है कि जांग को आराम की जरूरत है, एक दवाई दे के चला जाता है। जांग के पूरे शरीर पर निशान होते हैं, ये निशान जान बाई के दिए होते हैं, उसने प्यार के नाम पर जबरदस्ती की थी। गुड्स बात कर रहे होते हैं।
कि उनका मास्टर खुद ही कुबीन की देख रेख कर रहे हैं। दूसरी तरफ जांग बुरा सपना देखता है कि कैसे उसे सबने अकेला छोड़ दिया है। फिर उसे ये भी लगता है कि जांग बाई भी अकेला है और अब वो अकेला नहीं रहना चाहता, लेकिन उसे नहीं पता था कि जांग बाई उसके साथ जबरदस्ती करेगा, शायद वो किसी पे ट्रस्ट नहीं कर सकता। जांग बाई को चिंता होने लगती है कि अब तक जांग उठा क्यों नहीं और वो बोलता है, प्लीज उठ जाओ, मैं वो सब करूंगा जो तुम कहोगे। एम्परोर को एक गार्ड आके बताता है कि जांग बाई अपनी कुबीन को लेके आया था और वो ठीक दिख रहा था। एम्पीरियर बोलता है कि अब वो दूसरे तरीके से नीति बनाएगा। दूसरी तरफ जायक को होश आ रहा होता है, उसे सब याद आता है कि क्या हुआ था। जब वो उठता है तो जांग बाई की गोद में बैठा होता है। जांग बाई बोलता है, तुम उठ गए। ज्याग बोलता है, मुझसे दूर रहो, मुझे मत छुओ। जांग बाई ओके बोलता है, पर मेडिसिन ले लो। पर ज्याग मेडिसिन बाउल को फेंक देता है। जांग बाई दूसरे बाउल को लाने के लिए बोलता है सर्वेंट को। फिर वो ज्याग को बताता है कि ये जिंग भी वही है, ये उसका दूसरा नाम है। तुम्हें याद है पहली बार जब तुम मेरे कमरे में घुस आए थे, मुझे लगा कि तुम स्पाई होगे, पर तुम मेरी कुबीन निकले। ज्याग बोलता है, इसका मतलब जिसे मैंने फिश खिलाई थी वो भी तुम थे। जांग बाई बोलता है, हाँ मैं तुम्हें पहले ही बताना चाहता था। तभी ज्याग जांग बाई के मुंह पर हाथ रख देता है। जांग बाई यिजिंग को बुलाता है और अपनी कुबीन को मिलवाता है। मेल कुबीन पूछती है कि ये क्यों प्रेटेंड कर रहा था तुम्हारे जगह। जांग बाई बोलता है, ये बाद में बताऊंगा, पहले कुछ कहा लो। मेल कुबीन बोलता है, मुझे भूख नहीं है। फिर भी जांग बाई कुबीन को खाना खिलता है और कुबीन जांग बाई के कपड़े को मुंह से खींचती है। ये देख के जांग बाई शॉक्ड रह जाता है और हंस पड़ता है। फिर वो बोलता है, ज्याग मैं तुम्हें दवाई लगा देता हूँ। कुबीन शर्मा जाती है और बोलता है, मैं नहीं करूँगा इंटीमेट वाली चीज नेक्स्ट टाइम। और ये भी बोलता है कि नेक्स्ट टाइम तुम्हारा पैलेस भी जाला दूंगा। जांग बाई हंसता है और कहता है, ओके मैं एक दो पैलेस और बना लेता हूँ, तुम आराम से जलाना सबको। तभी मेड आती है, ज्याग पुशाता है शॉप कैसा चल रहा है। वो बताती है सब ठीक है। तभी एक गार्ड आता है और बोलता है कि एम्पीरियर ने आपको कुबीन के साथ बुलाया है।